हाँ जी सर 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 तुरंत sir.
और उसमें उसमें देख लीजिए किस तरह का इंजरी, हालाँकि हेड इंजरी दिख रहा है। और अगर 307 का मामला है तो गिरफ्तारी करना होगा, और 307 का मामला नहीं है तो आप एफ I R करके उसका इंजरी रिपोर्ट का वेट भी कर सकते हैं और इसको करा के।
Sir sir. Sir sir.
गोपालगंज पुलिस जन सुनवाई को लेकर अब समाधान हाईटेक टेक्निक से कर रही है। देश के बाहर रहने वाले भी अपनी समस्या को लेकर एसपी से सीधा रूबरू हो रहे हैं। दरअसल गोपालगंज पुलिस इन दिनों लोगों की समस्याओं को सुलझाने के लिए हाईटेक टेक्निक का उपयोग कर रही है। इस टेक्निक के जरिए गोपालगंज पुलिस रोज लोगों की उनकी समस्याएँ सुन रही है और उन समस्याओं का समाधान को लेकर तत्काल प्रभाव से पूरा भी कर रही है। गोपालगंज पुलिस लोगों की समस्याओं को दूर करने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। गोपालगंज एसपी स्वर्ण प्रभात ने बताया कि अब गोपालगंज के लोगों को समस्याओं को लेकर अब लोगों को एसपी कार्यालय या थाना का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। एसपी से बात करने के लिए वो डायरेक्ट गूगल मीटिंग से हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपनी समस्या बता सकते हैं। एसपी ने कहा कि पुलिस हेडक्वार्टर के निर्देश पर गोपालगंज में टेक्निक का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब आम आदमी अपनी समस्याओं को लेकर समझ पुलिस पदाधिकारी से सोशल मीडिया के माध्यम से जनसंवाद करेंगे। ऐसे में आज भी जनसंवाद के माध्यम से सुनवाई की गई, जिसमें कई मामलों का सुनवाई हुआ। कई लोग गूगल मीट के माध्यम से जुड़े थे और उनके मामलों का सुनवाई हुआ। गोपालगंज एसपी ने बताया कि दो तरह के लोग हैं, एक जो देश के दूसरे हिस्से में रहते हैं या फिर खाड़ी देशों में रहते हैं। उन्हें अब अपनी समस्याओं को लेकर गोपालगंज एसपी कार्यालय का चक्कर नहीं काटना पड़ेगा। वैसे लोग गूगल फॉर्म के जरिए अपना रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद उन्हें लिंक भेजा जाएगा। इस लिंक के माध्यम से वो गूगल मीट या जूम ऐप के जरिए हमसे जुड़ सकेंगे और अपनी समस्याओं को हमसे डायरेक्ट बता सकेंगे। कई बार ऐसे होता है कि थाना में वो लोग समस्या नहीं ले जा पाते हैं या वहाँ से निपटारा भी नहीं हो पाता है, जिसको लेकर यह अभियान चलाया जा रहा है कि लोग डायरेक्ट एसपी से जुड़कर अपनी समस्या सुनाएँ।
पुलिस मुख्यालय के निर्देशानुसार हम लोग टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं जन सुनवाई को और सुलभ और आसान बनाने में। और इसमें हमारा प्रयास है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, जूम मीटिंग के माध्यम से जन सुनवाई की जाए। और ऐसे में दो तरह के लोग हैं, ऐसे लोग जो जिला के बाहर रह रहे हैं, दिल्ली और मुंबई जैसे या खाड़ी देशों में रहकर पेशा कर रहे हैं या पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, वैसे लोगों को कोई समस्याएँ हैं तो हफ्ता में एक दिन गूगल फॉर्म के माध्यम से वो रजिस्ट्रेशन करा पाएंगे और उनको हम लोग जूम मीटिंग और गूगल मीटिंग का लिंक भेजेंगे और उसमें सीधे बात रख सकते हैं एसपी के सामने। और वैसे लोग जो टेक्नोलॉजी का यूज़ करने में उतने अभी सक्षम नहीं है, वो अपने नज़दीकी थाना पे जा सकते हैं और थाना पे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की व्यवस्था की गई है और वहाँ पर थाना पे बैठ के हमसे एसपी से सीधे बात अपनी रख सकते हैं। और ऐसे मामलों को हम लोग रिकॉर्ड भी कर रहे हैं और उसके निष्पादन के लिए, त्वरित निष्पादन के लिए दिशा निर्देश थानाध्यक्ष को दिए गए हैं।
अब इस टेक्निक का इस्तेमाल करने के बाद लोगों की समस्या भी जल्द समाधान हो जाएगा। ऐसे में लोग भी उम्मीद जता रहे हैं कि ऐसा अगर होते रहा तो हमारी समस्या समाधान होगा और हमें कहीं दूर या फिर थाने में भी नहीं जाना पड़ेगा। अगर आप हमारा चैनल यूट्यूब पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फेसबुक पर देख रहे हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि निरंतर हम आपको खबरें दिखाते रहें। आपका एक सहयोग हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। धन्यवाद। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।